Hello everyone, once again I welcome you all on our channel, जहाँ पे हमारा प्रयास रहता है कि हम आपको games and sports and physical education से related interesting and important facts available कराते रहें। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, आज का हमारा टॉपिक है कॉमनवेल्थ गेम्स। अगर आप ओलंपिक गेम्स या गेम्स की डिफरेंट डिफरेंट फेडरेशंस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारी आप बाकी वीडियोस को रेफ़र कर सकते हैं जहाँ पे हमने उनसे रिलेटेड वीडियो बनाई है। हम अपनी आगे आने वाली वीडियोस में आपको बास्केटबॉल, फुटबॉल और कुछ इंपॉर्टेंट गेम से रिलेटेड उनकी हिस्ट्री और उनकी प्रोग्रेस के बारे में बताएंगे, तो आप हमसे ज़रूर जुड़े रहें और बाकी गेम्स जैसे कि एशियन गेम्स उनसे रिलेटेड भी हिस्ट्री के बारे में बताते रहेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। शुरू करते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स एक्चुअली में है क्या। तो जैसे कि ओलंपिक गेम्स हैं, वैसे ही ओलंपिक गेम्स, एशियन गेम्स की तरह, वैसे ही वर्ल्ड कप्स की तरह कॉमनवेल्थ गेम्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल लेवल टूर्नामेंट्स हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में खेले जाते हैं। अब एक्चुअली एक, एक क्वेरी रहती है कि कॉमनवेल्थ गेम्स कुछ सर्टेन कंट्रीज़ में ही क्यों खेले जाते हैं, जैसे कि यूएसए का पार्टिसिपेशन कॉमनवेल्थ गेम्स में नहीं होता है, तो उसके पीछे एक रीज़न है and the reason behind is कि कॉमनवेल्थ गेम्स एक्चुअली उन्हीं कंट्रीज़ में खेले जाते हैं जहाँ पर कभी ब्रिटिशर्स ने रूल किया था या कभी ब्रिटिशर्स का साम्राज्य रहा था। तो कॉमनवेल्थ गेम्स के जो पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज़ हैं या पार्टिसिपेटिंग नेशंस हैं, वो वही नेशंस हैं those were once ruled by Britishers. Commonwealth Games हर चार साल में एक बार होते हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स के फाउंडर के बारे में बात करें तो वो हैं मेलविल मार्क्स रॉबिन्सन, जिन्होंने 1930 में ब्रिटिश एम्पायर गेम्स को स्टैब्लिश किया। अगर हम कहें कि यह ब्रिटिश एम्पायर गेम्स ही क्यों, तो फ्रेंड्स इसके पीछे भी एक हिस्ट्री है जिनके जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। पहले हम बात करते हैं मेलविल मार्क्स रॉबिन्सन, यह कौन है, और मैं हम आपको एक छोटे से लिंक के थ्रू या छोटे से इंस्टेंस के थ्रू बताना चाहेंगे कि मेलविल मार्क्स रॉबिन्सन ने कॉमनवेल्थ गेम्स को कैसे, how he founded it and what is the story behind. तो मेलविल मार्क्स रॉबिन्सन एक्चुअली में एक कैनेडियन स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिन्होंने 1928 के समर ओलंपिक्स में, जो कि एम्स्टर्डम में हुए थे, कनाडा की ट्रैक एंड फील्ड टीम के वह मैनेजर थे। और जब वह 1928 के समर ओलंपिक्स में कनाडा की ट्रैक एंड फील्ड टीम को लेकर गए थे तो वहाँ पे उनको बहुत सारी कंट्रीज़ मिली। तो वहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज़ के सामने उन्होंने अपना एक आइडिया प्रपोज़ किया और वो आइडिया यह था कि क्यों ना वह जो ब्रिटिश एम्पायर गेम्स हैं या फिर वह या कि यानी कि वह जितनी भी कंट्रीज़ पे ब्रिटिशर्स ने रूल किया है उन कंट्रीज़ आपस में मिलके एक फ्रेंडली कंपटीशन खेलें। यानी यह आइडिया इन्होंने उन कंट्रीज़ को दिया कि क्यों ना हम एक फ्रेंडली कंपटीशन खेलें उन सभी कंट्रीज़ के बीच में जिन पे ब्रिटिशर्स ने रूल किया है। और इस तरीके से 1930 में उन्होंने अपना आइडिया सबको सेल किया, जो कि सबको बहुत पसंद आया because it was it was very harmonious. तो आगे बढ़ते हुए 1930 में इसीलिए कनाडा में, क्योंकि वो कनाडा से थे और उनका काफ़ी बड़ा हाथ था, कनाडा के हैमिल्टन में सबसे पहले कॉमनवेल्थ गेम्स बने। तो आप देखें, आप यहाँ के यहाँ से आपको दो इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने को मिले कि सबसे पहले कॉमनवेल्थ गेम्स किसने फाउंड किए थे and where was it played for the first time, तो वो कनाडा से। अब कॉमनवेल्थ गेम्स का जो नाम है एक्चुअली में वो कॉमनवेल्थ गेम्स नहीं था, उसका नाम बाय टाइम के साथ साथ बदलता रहा है। तो सबसे पहले नाम इसका था ब्रिटिश एम्पायर गेम्स, जो कि 1930 में रखा गया था बाय रॉबिन्सन, यानी कि ब्रिटिश साम्राज्य के गेम्स, जो कि थोड़े समय बाद इन 1954 British Empire and Commonwealth Games कर दिया गया। वही 1970 में ब्रिटिश कॉमनवेल्थ गेम्स कर दिया गया और एम्पायर जो था वह वर्ड वहाँ से ड्रॉप कर दिया गया। वहीं 1978 हाल ही में इसका नाम फाइनली कॉमनवेल्थ गेम्स कर दिया गया है, जिस नाम से हम इसको अभी जानते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स की फेडरेशन के बारे में अगर हम जानें तो जिस तरीके से आईओसी है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, जो ओलंपिक्स के सारे के सारे स्पोर्ट्स इवेंट्स को एडमिनिस्टर करती है एंड ऑर्गेनाइज करती है, वैसे ही कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन कॉमनवेल्थ के सारे इवेंट्स को एंड स्पोर्ट्स को ऑर्गेनाइज करती है और वह रिस्पॉन्सिबल है for the direction and control of Commonwealth Games and Commonwealth Youth Games. यानी कि यहाँ पे हम कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स के बारे में एंड कॉमनवेल्थ गेम्स दोनों के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन ध्यान कर, ध्यान रखती है। सी डब्ल्यू गेम्स का यानी कॉमनवेल्थ गेम्स फेडरेशन की जो पेट्रन है, पेट्रन यानी कि संरक्षक, यानी कि प्रोटेक्टर, या यानी कि कोई भी ऐसी पर्सनालिटी जो कि फाइनेंशियल सपोर्ट करती है, वो है क्वीन एलिजाबेथ टू, यानी Queen Elizabeth two Commonwealth Games Federation की पेट्रन है। और जो इसकी प्रेसिडेंट है वो है लुई मार्टिन। लुई मार्टिन अभी करंट प्रेसिडेंट है अगर हम कहें तो, यानी कि करंट कॉमनवेल्थ गेम्स की जो प्रेसिडेंट है वो लुई मार्टिन है और वह साथ ही साथ पहली फीमेल प्रेसिडेंट भी हैं जो कि 2015 में इलेक्ट हुई। इसका मोटो, इस फेडरेशन का मोटो है humanity, humanity equality and destiny, और इसके टोटल 71 मेंबर्स हैं, यानी कि टोटल 71 कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं। इसके हेडक्वार्टर्स जो हैं वह इंग्लैंड वेल्स में है। अब यहाँ पे दो नाम मेंशन किए गए हैं, अगर आपको याद हो तो हमारे जो रिसेंट में क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था वह भी इंग्लैंड और वेल्स दो जगह पर कंडक्ट कराया गया था। तो उसके पीछे अगर उसी से हम रिलेट कर सकते हैं कि इंग्लैंड और वेल्स एक्चुअली में दो डिफरेंट कंट्रीज़ हैं, बट जो कॉमनवेल्थ गेम्स की जो कंस्टिट्यूएंसी है इन अंडर रूल, रूल 7 यह बताया गया है कि जो हेडक्वार्टर्स हैं वह इन दोनों कंट्रीज़ में होंगे, इंग्लैंड एंड वेल्स। यह दोनों ही नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जिनके बॉर्डर आपस में एक दूसरे को टच करते हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स की ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है। वह थे कॉमनवेल्थ गेम्स। अब हम बात करते हैं कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स। तो कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स सबसे पहली बार दो साल दो हज़ार एड, दो हज़ार में एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में कंडक्ट कराए गए और ऑस्ट्रेलिया अभी तक की ऐसी कंट्री है जिसने maximum number of times Commonwealth Games को होस्ट किया है, कंडक्ट करा है, विच इज़ 5 टाइम्स। वहीं पे कनाडा ने 4 बार और न्यूजीलैंड एंड स्कॉटलैंड ने 3 बार कराया है। तो ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड तो हमने कंट्रीज़ की बात करी, लेकिन अगर हम बात करें ऐसी कौन सी दो सिटीज़ हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स को मोर देन वंस यानी एक से ज़्यादा बार कंडक्ट कराया है, तो वह है ऑकलैंड इन 1950 एंड 1990 जो कि न्यूजीलैंड में है, और एडिनबर्ग जो कि स्कॉटलैंड में है 1970 एंड 1986 में। तो अगर हम कंट्रीज़ की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने कंडक्ट कराया है अभी तक सबसे मैक्सिमम टाइम्स, 5 टाइम्स। वहीं पर अगर हम सिटीज़ की बात करें तो ऑकलैंड ने और एडिनबर्ग ने कराया है एक से ज़्यादा बार। Australia, Canada, England, New Zealand, Scotland and Wales, यह ऐसी छः कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अभी तक एक बार भी कॉमनवेल्थ गेम्स में को मिस नहीं किया है। यह जब से लगातार कॉमनवेल्थ गेम्स अटेंड करते आ रहे हैं या पार्टिसिपेट करते आ रहे हैं। इंडिया ने, वहीं पे इंडिया ने 1930, 1950, 1962 and 1986 total 4 times Commonwealth Games में पार्टिसिपेट नहीं किया। 1930 were the first organised Commonwealth Games, तो इंडिया वहाँ पे नहीं गई क्योंकि इंडिया ने 1934 से कॉमनवेल्थ में पार्टिसिपेट करना शुरू किया। तो India participated for the first time in 1934। वहीं पे जिस साल इंडिया ने पार्टिसिपेट किया उसी साल इंडिया का पहला मेडल भी आया by Rashid Anwar, which is a very good achievement in my eyes, क्योंकि वह रेसलिंग में पहली बार हमारे लिए ब्रॉन्ज मेडल लेके आए इन 1934। वहीं पे अगर हम बात करते हैं मिल्खा सिंह की, जिनके ऊपर एक मूवी, बॉलीवुड मूवी भी बनी है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह ऐसे पहले इंडियन एथलीट हैं जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स, जो कि 1958 के कॉमनवेल्थ गेम्स थे, वहाँ पे इंडिया के लिए स्वर्ण पदक हासिल किया, यानी वह गोल्ड मेडल लेके आए मिल्खा सिंह। तो अगर हम बात करें ऐसे पहले एथलीट जो कि कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल लेके आए तो हम बोलेंगे राशिद अनवर, लेकिन ऐसे पहले एथलीट जो कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल लेके आए तो वह है मिल्खा सिंह। इंडिया ने 1950, 62 एंड 86 से कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं किया। 1930 हमने बताया है कि वो पहले कॉमनवेल्थ गेम्स थे और इंडिया ने 1934 से पार्टिसिपेट करना शुरू किया था, तो हम उनको कंसिडर नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। इन, अब हम बात करते हैं इंडिया की परफॉर्मेंस की कि इंडिया की परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो 1930 में इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया। 1934 में अभी जो हमारा एक ब्रॉन्ज मेडल आया है बाय राशिद अनवर, ये वहाँ, ये वही है जो लंदन में हुए थे। 1938 में इंडिया ने पार्टिसिपेट तो किया बट नो मेडल। वहीं पे 1950 में इंडिया ने पार्टिसिपेशन ही नहीं किया। नहीं, अब ये ईयर बाय ईयर यह सीक्वेंस है कि कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ पर हुए और उसकी इंडिया में कैसे क्या परफॉर्मेंस, इंडिया की उन कॉमनवेल्थ गेम्स कंपटीशन में क्या परफॉर्मेंस रही। तो 1954 में इंडिया का कोई मेडल नहीं है जो कि वैंकूवर में हुए हैं। वहीं पे 1958 कार्डिफ वेल्स में हुए। यह कार्डिफ वेल्स की सिटी कैपिटल है जहाँ पे इंडिया का 2 गोल्ड और 1 सिल्वर आया है। यह वही जगह है जहाँ पे मिल्खा सिंह के एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल आया था पहली बार 1958 में। तो मिल्खा सिंह ने पहली बार एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल कहाँ पे जीता, तो वह है कार्डिफ वेल्स। वहीं पे 1962 जो कि पर्थ में हुए थे ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पे इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया। और 1966 में जमाइका में इंडिया का Three golds, four silver and three bronze आए हैं। तो अगर हम देखें तो धीरे धीरे इंडिया की परफॉर्मेंस बेटर हो रही धीरे धीरे इंडिया की परफॉर्मेंस बेटर होती जा रही है। वहीं अगर 1970 में एडिनबर्ग में स्कॉटलैंड में हुए हैं, ये इंडिया का यह कॉमनवेल्थ गेम्स का सीक्वेंस है कि वह हर चार साल बाद कहाँ कहाँ पर हुए, तो आप यह नोट कर सकते हैं या नोट बना सकते हैं। 1986 में इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं किया। वहीं पे अगर हम बात करें आगे चल के ऑकलैंड में हुए, विक्टोरिया में हुए, कनाडा में, कुआलालंपुर में हुए। 2010, 2010 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं वह वह कॉमनवेल्थ गेम्स हैं जो कि इंडिया ने होस्ट की है पहली बार, और यहाँ पे इंडिया की टोटल मेडल टैली के हिसाब से सेकेंड रैंक रही। अगर हम यहाँ पे पूछें कि जो 2010 के कॉमनवेल्थ गेम्स थे वह कौन से नंबर के कॉमनवेल्थ गेम्स थे, यानी कि उनका सीक्वेंस का क्या था, तो ये आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताएं कि 2010 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स थे वह कौन से कॉमनवेल्थ गेम्स थे। ये काफ़ी ईजी रहेगा I hope. 2014 के जो कॉमनवेल्थ गेम हुए, गेम्स हुए ग्लासगो, ग्लासगो स्कॉटलैंड में, वहाँ पे इंडिया की परफॉर्मेंस लास्ट टाइम से यानी 2010 के मुकाबले थोड़ी कम रही, कम अच्छी रही और वह फिफ्थ पोजीशन पे आया। वहीं पे 2008 में इंडिया ने फिर से तर-, फिर से स्पीड पकड़ी और जो कि गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुए थे, वहाँ पे इंडिया की थर्ड रैंक रही with 26 gold, 20 silver and 20 bronze. तो देख रहे हैं इंडिया की performance year by year enhance होती जा रही है, बेहतर होती जा रही है इन कॉमनवेल्थ गेम्स। 2022 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे वह बर्मिंघम यूनाइटेड किंगडम में होंगे। अब यहाँ से हम एक तरीके से याद कर सकते हैं, एक ये इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि यह ट्वेंटी सेकेंड कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे और यह ईयर 2022 में होंगे, यानी 2022 में होंगे। तो यह 22 और यह 22, तो हमें याद रह सकता है कि 2022 में जो होने वाले गेम्स हैं वह कौन से नंबर के कॉमनवेल्थ गेम्स हैं, तो which is twenty second Commonwealth Games. अब इसका जो मोटो है, उसका मोटो है heart of UK and soul of Commonwealth Games. तो जो बर्मिंघम के में 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स होंगे उसका मोटो याद करने का एक और तरीका हो सकता है हार्ट ऑफ यूके। जो बर्मिंघम है एक्चुअली वहाँ पे क्वीन विक्टोरिया का महल है, पैलेस है और वो बहुत ही सुंदर है, इसीलिए हम याद कर सकते हैं कि 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स का मोटो होगा हार्ट ऑफ यूके, because वहाँ पे बर्मिंघम में क्वीन विक्टोरिया का पैलेस है, which is also known as soul of Commonwealth Games. तो अगर हम बात करें इंडिया की टोटल परफॉर्मेंस अभी कै-, कैसी रही है कॉमनवेल्थ गेम्स में, तो इंडिया ने in total 181 gold medals, 175 silver and 148 bronze medals जीते हैं। और इन टोटल मेडल्स के हिसाब से इंडिया के 504 मेडल्स बनते हैं और इंडिया की अभी तक की ओवरऑल मेडल टैली में फोर्थ प्लेस रही है। तो इंडिया की फोर्थ रही है, लेकिन टोटल ओवरऑल मेडल टैली में फर्स्ट पोजीशन पे आने वाली जो कंट्री है वो है ऑस्ट्रेलिया।
अब देखते हैं कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स। तो जैसे बताया कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स सबसे पहली 2000 साल 2000 में एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में हुए। और अगर हम करंट अफेयर्स की बात करें तो from June twenty second to twenty seven दो हज़ार बीस किगाली, किगाली रवांडा, रवांडा एक अफ्रीकन कंट्री है, वहाँ पर कॉमनवेल्थ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की एक मीटिंग होने वाली थी जिसको हम चोगम भी कहते हैं, वह कोविड नाइन्टीन की वजह से पोस्टपोन हो गई है। यह करंट अफेयर्स हैं जो कि हमको पता होने चाहिए और हमने सोचा कि हम ज़रूर बता दें कॉमनवेल्थ के बारे में। तो यह मीटिंग एक्चुअली पोस्टपोन हो गई है कोविड नाइन्टीन की वजह से, और इस मीटिंग में जो, जो मुद्दे डिस्कस किए जाने थे वह रिलेटेड थे आगे आने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स कैसे कंडक्ट कराए जाएं, यूथ गेम्स की और कॉमनवेल्थ गेम्स से रिलेटेड सारी की सारी इंपॉर्टेंट मीटिंग या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में इस मीटिंग में बात की जाने वाली थी आगे आने वाले सालों में, जो कि पोस्टपोन कर दी गई है। यह जो कुछ यह लोगोज हैं कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स के, कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स है जो बता रहे हैं कि कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स अभी तक कौन कौन सी सिटीज़ में हुए हैं और वह कौन कौन से साल में हुए हैं। तो जब कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करते हैं तो वह तो अभी तक चार साल में एक बार होते हैं, लेकिन कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स की अगर हम बात करें तो उनका सीक्वेंस फिक्स नहीं है, कभी वह तीन साल में हो रहे हैं, कभी दो साल में, तो जैसे क्या कभी चार साल में। तो जैसे हम देखें सबसे पहले दो हज़ार साल, साल दो हज़ार में स्कॉटलैंड में, स्कॉटलैंड एडिनबर्ग में कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स हुए। वहीं पे साल दो हज़ार चार में यह बेंडिगो में हुए, जो कि ऑस्ट्रेलिया, एक ऑस्ट्रेलियन, एक ऑस्ट्रेलियन सिटी है। वहीं पे दो हज़ार आठ में यह पूना में हुए कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स, जो कि हमने इंडिया ने होस्ट कराए। वहीं पे दो हज़ार ग्यारह में यह आइल ऑफ मेल, आइल ऑफ मैन, यह एक, यह, यूनाइटेड किंगडम की एक सिटी है, यूनाइटेड किंगडम के अंडर आने वाली एक सिटी है, जो कि इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच में जो आयरिश सी है वहाँ पे पाई जाने वाला एक, एक छोटा सा ग्रुप ऑफ आइलैंड है जो कि यूनाइटेड किंगडम के अंडर आता है। तो यह दो हज़ार ग्यारह में हुआ आइल ऑफ मैन में। वहीं पे दो हज़ार पंद्रह में यानी कि तीन साल बाद ही समोआ में हुए और फिर सत्रह में यह बहामाज में हुए। अगर हम यहाँ बात करें ट्रिन-, ट्रिनिबैगो, एक्चुअली में यह दो वर्ड्स हैं, ट्रिनि-, ट्रिनिडैड एंड टोबैगो, यह दोनों ही कैरेबियन, कैरेबियन सी में पाए जाने वाले कैरेबियन नेशनल, नेशनल्स हैं जहाँ पे कॉमनवेल्थ गेम्स हुए हैं लास्ट वाले। ये फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन कॉमनवेल्थ से, कॉमनवेल्थ गेम से रिलेटेड क्वेश्चन बैंक है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर करके बताएं कि इनके आंसर क्या रहेंगे। अगर आप स्लाइड के पीछे ना जाएं और अब सिर्फ हमने जो अभी तक आपने कंटेंट पढ़ा है उसके बेसिस पे अगर आप आंसर करना चाहें, अ, तो ये बहुत अच्छा आइडिया रहेगा हमारी रिवीजन के लिए कि सबसे पहले कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स 2021 के कहाँ पे कंडक्ट किए जाएंगे? वहीं पे कॉमनवेल्थ गेम्स जो नाम है एक्चुअली में वो कौन से साल में रखा गया, क्योंकि इनका नाम पहले ब्रिटिश एम्पायर गेम्स होता था और बाकी जो तीन नाम्स हैं। वहीं पे एक और जो क्वेश्चन है जो हमारी स्लाइड से ही बनता है वह यह है कि इंडिया ने अभी तक कौन कौन से साल में कॉमनवेल्थ गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं किया। तो यह क्वेश्चन बैंक है जो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर ज़रूर लिख के बताएं कि इसके आंसर्स क्या होंगे। ये कुछ बुक्स हैं, हमें काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी कि कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स का सजेशन हम दिया हम आपको प्रोवाइड कराएं। तो यह जो दोनों बुक्स हैं, master physical education and physical education UGC NET digest, यह दोनों इंग्लिश मीडियम की बुक्स हैं। यह आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी बुक्स हैं अगर इनके रिव्यूज़ के बारे में बात करें तो। और जो यह बुक है शारीरिक शिक्षा अध्यायवार सॉल्व पेपर्स, अध्यायवार सॉल्व पेपर्स, यह हिंदी मीडियम बुक है, आप हिंदी मीडियम के लिए इसको रेफ़र कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स I आज के लिए इतना ही। I hope आपको यह कंटेंट हेल्पफुल लगे और अगर आपको कोई सजेशन हो या क्वेरी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताएं। और इसी तरह की इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए हमसे जुड़े रहें हमारे चैनल पे। आज के लिए इतना ही। Good luck, see you next time.